में ये इतिहास क्लास ट्वेल्थ का है जो कि 7 फरवरी को आप लोगों को जो है पूछा जाएगा। ये रामबाण साबित होगा 7 फरवरी को, ये 100% आप लोगों को पूछा जाएगा मेरे डियर साथियों। ये क्रेश कोर्स का viral objective मेरे डियर साथियों जो आपको सीधे परीक्षा में रहेगा। ये ऑब्जेक्टिव जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव होने जा रहा है। जो भी छात्र छात्रा यानी इतिहास का एग्जाम देंगे 7 फरवरी को यानी हिस्ट्री का, तो वो जो है इस ऑब्जेक्टिव को कंप्लीट कर लेना, नहीं तो बाद में आपको पछताना पड़ेगा मेरे डियर साथियों। इसलिए जो है इस ऑब्जेक्टिव को क्लियर कर लेना और सभी दोस्तों में जो है फटाफट शेयर कर दीजिए, नहीं तो बाद में पछताने के सिवा आपको कुछ नहीं मिलेगा। ये ऑब्जेक्टिव जो है सीधे आपके परीक्षा में रहेगा। यहाँ पे देख सकते हैं ये बहुत ही इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव है जो कि ये ऑब्जेक्टिव से करीब करीब जो है आपको जो है आ, ये हम बता देना चाहते हैं कितना ऑब्जेक्टिव इस ऑब्जेक्टिव से रहेगा। कम से कम यहां से कम से कम 35 ऑब्जेक्टिव आपको फंस जाएगा ये इस ऑब्जेक्टिव को अगर पूरा कर लेते हैं तो। ये पहला ऑब्जेक्टिव यहाँ पे करेंगे, हड़प्पा सभ्यता किस युग की सभ्यता है, तो लोह युग है, कांस्य युग है, इसके बाद ए और बी दोनों है, इनमें से कोई नहीं। इसका राइट आंसर आपको बताना मेरे डियर साथियों, आप भी आंसर देते जाइए। ये ऑब्जेक्टिव आपको सीधे परीक्षा में रहेगा, 100% देख लेना। कांस्य युग हो जाएगा ऑप्शन बिल्कुल बी राइट आंसर हो जाएगा। हड़प्पा सभ्यता किस युग की सभ्यता है, कांस्य युग की। इसके बाद क्वेश्चन नंबर दो में दिया गया हड़प्पा किस नदी के किनारे स्थित है, हड़प्पा किस नदी के किनारे स्थित है, सिंधु है, ब्यास है, सतलज है, रावी है। तो इसका राइट आंसर हो रावी हो जाएगा मेरे डियर साथी, ऑप्शन बिल्कुल जो है डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए इसके बाद आपके स्क्रीन पे यहाँ पे लोथल कहाँ स्थित है, लोथल जो है कहाँ स्थित है, गुजरात, पश्चिम बंगाल, राजस्थान, पंजाब। इसका राइट आंसर आपको बताना मेरे डियर साथ, ये 7 फरवरी को रामबाण साबित होगा, कोई नहीं काटेगा, इस ऑब्जेक्टिव को पूछा जाएगा। लोथल कहाँ स्थित है मेरे डियर साथियों, तो इसका राइट आंसर आपको बताना है कहाँ स्थित है, गुजरात, ऑप्शन बिल्कुल ए राइट आंसर हो जाएगा। मोहनजोदड़ो का उत्खनन किया था, मोहनजोदड़ो का उत्खनन किया था Dayaram Sahni, John Marshall, R D Banerjee, R S Bisht. बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। मोहनजोदड़ो का जो है उत्खनन किया था आर डी बनर्जी, ऑप्शन बिल्कुल जो है सी राइट आंसर हो जाएगा। याद रखना ये ऑब्जेक्टिव आपको जो है रामबाण साबित होगा मेरे डियर साथियों, ये ऑब्जेक्टिव आपको पूछा जाएगा। इंडिका के लेखक कौन है, इंडिका के लेखक कौन है, कौटिल्य है, मेगास्थनीज, अल-बरूनी है, इनमें से कोई नहीं। जल्दी से बताइए क्या हो जाएगा, इंडिका के लेखक कौन है, मेगास्थनीज हो जाएगा, ऑप्शन बिल्कुल जो है बी राइट आंसर हो जाएगा। ये ऑब्जेक्टिव आपको पूछा जाएगा, ये ऑब्जेक्टिव जो है डिलीट नहीं होगा, अपलोड रहेगा। जब एग्जाम दे के आएंगे तब आप जो है पता लग जाएगा आपको कि कितना ऑब्जेक्टिव इससे पूछा गया, इसलिए जो है कंप्लीट कर लेना और वीडियो को जो है सेव करके रखना। और टोटल ऑब्जेक्टिव आपको जो यहाँ से लड़ेगा मेरे डियर साथियों, जल्दी से फटाफट कंप्लीट कर लीजिए। इसके बाद यहाँ पे प्राचीन भारत में धम्म की शुरुआत किस शासक ने की, बताइए। चंद्रगुप्त मौर्य, चंद्रगुप्त टू, अशोक, कनिष्क, बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा।
प्राचीन भारत में धम्म की शुरुआत किस शासक ने किया? तो अशोक ने किया। ऑप्शन बिल्कुल सी राइट आंसर हो जाएगा। इसके बाद है यहाँ पे मनुस्मृति में कितने प्रकार के विवाह का उल्लेख किया गया है बताइए। आठ प्रकार का ऑप्शन बिल्कुल जो है सी राइट आंसर हो जाएगा। फटाफट इस ऑब्जेक्टिव को कंप्लीट कर लेना, बाद में आपको पछताना पड़ेगा। चलिए, महाभारत का युद्ध कितने दिनों तक चला? फटाफट आप स्पीड में करते जाइए, समय बहुत कम, अठारह दिन। ऑप्शन बिल्कुल जो है डी राइट आंसर होगा। महाभारत में गंगा पुत्र के नाम से किसे जाना जाता है मेरे डियर साथियों? तो भीष्म को जाना जाता है। गंगा माता का पुत्र पितामह भीष्म था, इसलिए जो है गंगा पुत्र के नाम से उसे जाना जाता है। इसके बाद आपके स्क्रीन पे यहाँ पे दिया ये टोटल ऑब्जेक्टिव आपको पूछा जाएगा सात फरवरी को, जिसका जिसका भी इतिहास का एग्जाम है। चलिए, श्वेतांबर एवं दिगंबर का संबंध किस धर्म से है? हिंदू धर्म है, बौद्ध धर्म है, शैव धर्म है, जैन धर्म, बताइए। इसका राइट आंसर होगा जैन धर्म। ऑप्शन बिल्कुल जो है डी राइट आंसर हो जाएगा। फटाफट आप लोग जो है कंप्लीट कर लीजिए। इसके बाद है चौथी बौद्ध परिषद की शासक की काल में हुई, बताइए। बारह का जो है राइट आंसर आपको बताना है तो कनिष्क हो जाएगा, कनिष्क कनिष्क ही होगा ऑप्शन बिल्कुल डी राइट आंसर हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पे है दीन इलाही संबंधित है, दीन इलाही संबंधित है, तेरह का आंसर बताना मेरे डियर साथियों क्या हो जाएगा? अकबर ऑप्शन जो है सी राइट आंसर हो जाएगा। ये टोटल ऑब्जेक्टिव आपको लड़ेगा मेरे डियर साथियों। भारत का अंतिम मुगल शासक कौन था बताइए। भारत का अंतिम मुगल शासक कौन था मेरे डियर साथियों, जल्दी से बताइए इसका क्या हो जाएगा। चलिए चौदह नंबर का आपको जो है राइट आंसर हो जाएगा बहादुर शाह जफर, ऑप्शन बिल्कुल जो है डी राइट आंसर हो जाएगा। ये सात फरवरी को ये ऑब्जेक्टिव आपको पूछा जाएगा हंड्रेड परसेंट। चलिए इसके बाद यहाँ पे जजिया किससे लिया जाता था? जजिया जो है किससे लिया जाता था? व्यापारियों से, बुद्धिजीवियों से, सैनिकों से, जिम्मियों से। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा जिम्मियों से, ऑप्शन बिल्कुल डी राइट आंसर हो जाएगा। इसके बाद है किताब उर रेहला में किसका यात्रा वृत्तांत मिलता है? तो अलबरूनी का, अब्दुल रज्जाक का, इब्न बतूता बर्नियार का, बताइए। इब्न बतूता ऑप्शन बिल्कुल जो है सी राइट आंसर हो जाएगा। फटाफट इस ऑब्जेक्टिव को शेयर कर दीजिए, बाद में आपको पछताने के सिवा कुछ नहीं मिलेगा मेरे डियर साथियों। अब ये समय है, फटाफट जो है दिमाग में घुसा लीजिए, सीधे आपके परीक्षा में रहेगा ये ऑब्जेक्टिव। तंबाकू का सेवन सर्वप्रथम किस मुगल सम्राट ने किया बताइए? जहांगीर, शाहजहां, बाबर, अकबर, बताइए इसका राइट आंसर। सत्रह का आंसर आपको बताना मेरे डियर साथियों, तो अकबर हो जाएगा ऑप्शन बिल्कुल जो है डी राइट आंसर हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पे अलबरूनी किसके साथ भारत आया? तो गजनी के साथ आया था, ऑप्शन बिल्कुल सी राइट आंसर होगा। इसके बाद प्रसिद्ध विरूपाक्ष मंदिर कहाँ स्थित है बताइए? आ, तो हम्पी में। प्रसिद्ध विरूपाक्ष मंदिर कहाँ स्थित है? हम्पी में। ये टोटल ऑब्जेक्टिव आपको जो है रामबाण साबित होगा। अयंगार व्यवस्था संबंधित थी मुगल साम्राज्य से, बहमनी साम्राज्य से, विजयनगर साम्राज्य से, दिल्ली साम्राज्य से, तो विजयनगर साम्राज्य से ऑप्शन बिल्कुल जो है सी बी राइट आंसर हो जाएगा। चलिए फटाफट इस ऑब्जेक्टिव को कंप्लीट कर लीजिए जल्दी से, जितने भी छात्र छात्रा इस वीडियो पर क्लिक किए हैं ये वीडियो जो है रामबाण साबित होगा। चलिए विजयनगर का महानतम शासक कौन था मेरे डियर साथियों बताइए? तो कृष्णदेव राय, ऑप्शन बिल्कुल जो है बी राइट आंसर हो जाएगा। कबीर शिष्य थे, तो कबीर शिष्य थे रामानंद के, ऑप्शन बिल्कुल सी राइट आंसर हो जाएगा। फटाफट कंप्लीट करते जाइए, समय बहुत कम है। उत्तर भारत में भवि भक्ति आंदोलन का आरंभ किस संत ने किया था? तो रामानंद, ऑप्शन बिल्कुल जो है ए राइट आंसर हो जाएगा। सर्वप्रथम विजयनगर की यात्रा आने आने पर जो है यानी यात्रा पर आने वाला विदेशी यात्री कौन था बताइए। निकोलो कॉन्टी ऑप्शन बिल्कुल जो है ये राइट आंसर हो जाएगा। सर्वप्रथम विजयनगर की यात्रा पर आने वाला विदेशी यात्री कौन था? निकोलो कॉन्टी ऑप्शन इसका ए राइट आंसर हो जाएगा। इसके बाद है बीजक में किसके उपदेश संग्रहित है बताइए। बीजक में किसके उपदेश संग्रहित है मेरे डियर साथियों फटाफट बताइए। 25 का जो राइट आंसर होगा तो कबीर हो जाएगा ऑप्शन इसका ए राइट आंसर हो जाएगा। ये फटाफट इस ऑब्जेक्टिव को क्लियर कर लेना, बाद में आपको पछताना पड़ेगा। चलिए इसके बाद निजामुद्दीन औलिया किस सूफी सिलसिले से संबंधित है मेरे डियर साथियों? निजामुद्दीन औलिया किस सूफी सिलसिले से संबंधित है? चिश्ती, सुरावादी, कादरी, इनमें से कोई नहीं बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। चलिए 26 का आंसर आपको बताना मेरे डियर साथियों तो हो जाएगा चिश्ती ऑप्शन बिल्कुल जो है ये राइट आंसर हो जाएगा। ये पूरा ऑब्जेक्टिव आपको लड़ेगा मेरे डियर साथियों 7 फरवरी को। चलिए तहकीक हिंद में किसका यात्रा वृत्तांत लिखा है? तो अलबरूनी का, अब्दुल रज्जाक का, फहियान का, मार्को पोलो का अलबरूनी हो जाएगा ऑप्शन बिल्कुल जो है राइट आंसर हो जाएगा। 27 नंबर का जो है मेरे डियर साथियों आप लोग कमेंट करके बताना क्या आंसर होगा। चलिए मेगास्थनीज कौन था बताइए। यात्री, व्यापारी, राजदूत, गुलाम बताइए। राजदूत हो जाएगा ऑप्शन बिल्कुल सी राइट आंसर हो जाएगा। 29 में बंगाल और बिहार में अस्थायी बंदोबस्त शुरू करने का श्रेय किसे दिया जाता है मेरे डियर साथियों बताइए। तो लॉर्ड कॉर्नवालिस को, लॉर्ड रिपन को, लॉर्ड वेलेस्ली को, लॉर्ड कर्जन को बताइए मेरे डियर साथियों इसका राइट आंसर क्या होगा। 29 का आंसर क्या हो जाएगा जल्दी बताइए। तो हो जाएगा लॉर्ड कॉर्नवालिस का ऑप्शन बिल्कुल जो है राइट आंसर हो जाएगा। भारत आने वाले प्रथम यूरोपियन कौन थे बताइए। भारत आने वाले प्रथम यूरोपियन कौन थे? पुर्तगाली, ब्रिटिश, डच, फ्रांसीसी बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा मेरे डियर साथियों। 30 का जो आंसर होगा मेरे डियर साथियों तो पुर्तगाली हो जाएगा। भारत आने वाले प्रथम यूरोपियन कौन थे? पुर्तगाली ऑप्शन बिल्कुल ए राइट आंसर हो जाएगा। 31 में दिया कलकत्ता में सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना कब की गई? कलकत्ता में सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना कब की गई थी बताइए। इकतीस नंबर का आपको आंसर बताना मेरे डियर साथियों तो सत्रह सौ चौहत्तर में किया गया था, याद रखना ये टोटल ऑब्जेक्टिव लड़ेगा सात फरवरी को मेरे डियर साथियों, ये भूल भुलैया में मत रहना। चलिए इसके बाद यहाँ पे है पुर्तगालियों ने गोवा पर कब अधिकार किया? पुर्तगालियों ने गोवा पर कब अधिकार किया था मेरे डियर साथियों जल्दी से बताइए। बत्तीस नंबर का आपको राइट आंसर बताना, फटाफट आप आंसर देते जाइए, इसका हो जाएगा पंद्रह सौ दस ईस्वी में। चलिए इसके बाद है संभाल विद्रोह कब हुआ था? चलिए संभाल संथाल विद्रोह, संथाल विद्रोह ये कभी कभी सब्जेक्टिव भी पूछ देता है मेरे डियर साथियों, याद रखना। संथाल विद्रोह कब हुआ था बताइए तैतीस में, जल्दी से संथाल विद्रोह कब हुआ था? इसका राइट आंसर हो जाएगा 1855 में हुआ था। संथाल विद्रोह कब हुआ था? 1855 में, याद रखना मेरे डियर साथियों। चलिए दामिन ई को क्या था? दामिन ई को क्या था? भूभाग, उपाधि, तलवार, इनमें से कोई नहीं बताइए मेरे डियर साथियों। चौंतीस नंबर का जो आंसर आपको बताना जल्दी से बताइए तो जल्दी से। चलिए इसका हो जाएगा भूभाग ऑप्शन, इसका ए राइट आंसर हो जाएगा। लखनऊ से अठारह सल्तन के विद्रोह का नेतृत्व किसने किया बताइए? रानी लक्ष्मीबाई, बेगम हजरत महल, वीर कुंवर सिंह, नाना साहेब बताइए। लखनऊ से अठारह सल्तन के विद्रोह का नेतृत्व किसने किया? तो 35 नंबर का आपको जो है क्या हो जाएगा आंसर जल्दी से बताइए मेरे डियर साथियों। तो इसका हो जाएगा बेगम हजरत महल ऑप्शन बिल्कुल बी राइट आंसर हो जाएगा। अठारह सौ सल्तन के विद्रोह के समय भारत का गवर्नर जनरल कौन था बताइए?
भारत का गवर्नर जनरल कौन था मेरे डियर साथियों? अठारह सल्तन का। छत्तीस नंबर का आपको जो है राइट आंसर देना है। तो ये है लॉर्ड कैनिंग, लॉर्ड जो है लॉर्ड कैनिंग, ऑप्शन बिल्कुल सी राइट आंसर हो जाएगा। इसके बाद व्यापक, व्यापगत के सिद्धांत का संबंध था, बताइए। व्यापगत का जो है सिद्धांत का संबंध था कर्जन से, डलहौजी से, लिटन से, मिंटो से, बताइए मेरे डियर साथियों जल्दी से। सैंतीस नंबर का जो राइट आंसर होगा, ये टोटल ऑब्जेक्टिव आपको जो है लड़ेगा, डलहौजी हो जाएगा मेरे डियर साथियों, डलहौजी से। चलिए विक्टोरिया टर्मिनस, टर्मिनस के किस शैली की इमारत है मेरे डियर साथियों? यानी विक्टोरिया टर्मिनस किस शैली की इमारत है, बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। अड़तीस का जो आंसर होगा नौ गॉथिक शैली हो जाएगा, ऑप्शन बिल्कुल बी राइट आंसर होगा। इसके बाद है गेटवे ऑफ इंडिया का निर्माण कब हुआ? Gateway of, gateway of India का निर्माण जो है कब हुआ था मेरे डियर साथियों? उनचालीस का जो आंसर होगा 1911 में हुआ था मेरे डियर साथियों, याद रखना ये टोटल ऑब्जेक्टिव आपको जो है लड़ेगा, सीधे परीक्षा में रहेगा मेरे डियर साथियों। चलिए इसके बाद है निम्नलिखित में से कौन सा एक आंदोलन दांडी मार्च से शुरू हुआ, बताइए। स्वदेशी आंदोलन, सविनय अवज्ञा आंदोलन, असहयोग आंदोलन, भारत छोड़ो आंदोलन, बताइए इसका राइट आंसर आपको बताना मेरे डियर साथियों। दान, ये जो है दांडी मार्च से शुरू हुआ, बताइए। चालीस का जो राइट आंसर होगा सविनय अवज्ञा आंदोलन, ऑप्शन बिल्कुल जो है बी राइट आंसर हो जाएगा। इसके बाद है यहाँ पे महात्मा गांधी ने पहला किसान आंदोलन कहाँ शुरू किया था, बताइए। बारदोली, चंपारण, डांडी, इसके बाद वर्धा, बताइए। इकतालीस का जो है राइट आंसर आपको बताना मेरे डियर साथियों, ये सभी को पता है चंपारण में। चलिए महात्मा गांधी ने पहला किसान आंदोलन कहाँ से शुरू किया, चंपारण से। इसके बाद है असहयोग आंदोलन कब प्रारंभ हुआ, असहयोग आंदोलन जो है कब प्रारंभ हुआ मेरे डियर साथियों, तो बयालीस नंबर का जो राइट आंसर होगा उन्नीस सौ बीस हो जाएगा, ऑप्शन बिल्कुल भी राइट आंसर हो जाएगा, याद रखना। ये टोटल ऑब्जेक्टिव आपको जो है हंड्रेड परसेंट लड़ेगा। इसके बाद यहाँ पे साइमन कमीशन भारत कब आया, बताइए। साइमन कमीशन भारत कब आया था मेरे डियर साथियों? तैंतालीस का जो राइट आंसर होगा 1928 में साइमन कमीशन भारत आया था, ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा। इसके बाद है 1919 के अधिनियम को कहा जाता है, तो क्या कहा जाता है मेरे डियर साथियों? तेरह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस को जो है जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ था, उसको रोलेट एक्ट भी कहा जाता है, बताइए। चौवालीस का जो आंसर होगा मेरे डियर साथियों मॉन्टेग्यू चैम्सफोर्ड सुधार एक्ट, इसको जो है कहा जाता है मेरे डियर साथियों, क्या कहा जाता है? मॉन्टेग्यू चैम्सफोर्ड सुधार एक्ट। चलिए इसके बाद जो है जलियांवाला बाग हत्याकांड कब हुआ था, तो कब हुआ था? तेरह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस, ऑप्शन बिल्कुल ये राइट आंसर हो जाएगा। बंगाल के विभाजन की घोषणा कब हुई बताइए। बंगाल में जो विभाजन हुआ था मेरे डियर साथी, इसकी घोषणा कब हुई थी? छियालीस नंबर का जो राइट आंसर होगा उन्नीस सौ पाँच हो जाएगा, ऑप्शन बिल्कुल जो है ए राइट आंसर हो जाएगा, याद रखना। ये हंड्रेड परसेंट ऑब्जेक्टिव आपको जो है सात फरवरी को सीधे रहेगा परीक्षा में। सैंतालीस में पाकिस्तान शब्द किसने दिया बताइए। पाकिस्तान शब्द किसने दिया? जिन्ना, लियाकत अली, चौधरी रहमत अली, इकबाल, बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। सैंतालीस का जो आंसर होगा मेरे डियर साथियों चौधरी रहमत अली, ऑप्शन बिल्कुल जो है सी राइट आंसर हो जाएगा। पाकिस्तान शब्द किसने दिया था? चौधरी रहमत अली। चलिए इसके बाद यहाँ पे भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की पहली महिला अध्यक्ष कौन थी बताइए। कांग्रेस का जो है पहली महिला अध्यक्ष कौन थी बताइए मेरे डियर साथियों। अड़तालीस का जो राइट आंसर होगा एनी बेसेंट हो जाएगा, ऑप्शन बिल्कुल ये राइट आंसर हो जाएगा। यानी कांग्रेस की पहली महिला अध्यक्ष कौन थी? एनी बेसेंट। इसके बाद यहाँ पे भारतीय संविधान कब लागू किया गया था, ये बात सभी को पता है, सभी को पता है, इधर ही मनाए हैं आप लोग ना 26 जनवरी। चलिए भारतीय संविधान कब लागू किया गया था बताइए कमेंट में इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। तो सभी विद्यार्थियों को पता होता है 26 जनवरी 1950 को बनाया यानी जो है लागू किया गया था। कब क्या, तो भारतीय संविधान कब लागू किया गया था? 26 जनवरी 1950 को। इसके बाद आपके स्क्रीन पे यहाँ पे दिया गया है मेरे डियर साथियों, देखिए स्वतंत्र भारत के प्रथम जो है राष्ट्रपति कौन थे? स्वतंत्र भारत के प्रथम राष्ट्रपति कौन थे जल्दी से बताइए। ये जो है डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे, ऑप्शन बिल्कुल जो है सी राइट आंसर हो जाएगा। ये टोटल 50 ऑब्जेक्टिव हम करवाए हैं, इसमें से कम से कम 35 ऑब्जेक्टिव 40 ऑब्जेक्टिव रहेगा ही। ये 100% आपको जो है लड़ेगा मेरे डियर साथियों, याद रखना। अगर इस ऑब्जेक्टिव को आप लोग कंप्लीट कर लेते हो तो एक भी ऑब्जेक्टिव आपका नहीं छूटेगा। और भी पहले से भी ऑब्जेक्टिव जो है डाल दिए, क्रैश कोर्स का ऑब्जेक्टिव है जो आपको जो है सीधे परीक्षा में रहेगा 7 फरवरी को, याद रखना। ये वीडियो जो है डिलीट नहीं होगा, अगर आप एग्जाम दे के आएंगे तो देख लेना, इस ऑब्जेक्टिव से मिला करके टोटल ऑब्जेक्टिव आपको यहीं से रहेगा। तब तक के लिए मिलते हैं अगले वीडियो में, और सब्जेक्टिव भी चाहिए हमें कमेंट कीजिए, आप लोग सब्जेक्टिव भी आप लोग को करवा दिया जाएगा।